आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे Gail, क्यों Share बढ़ रहा है इतना ज्यादा और क्या है Buyback का सही तरीका उसको प्ले करने का। साथ ही साथ में Dividend की खबर भी है और कब होना चाहिए Share आपके डीमैट अकाउंट में उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ में फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर आपको अपनी रिकमेंडेशन बताएंगे और बताएंगे क्या होने चाहिए इसके सही बाइंग लेवल। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। अगर हम सबसे पहले शुरुआत करें Gail के बारे में, यहां पर इन्होंने 1046 करोड़ का एक Buyback ऑफर दिया है जो कि काफी बड़ा है Gail के रेफरेंस में अगर बात की जाए तो। ये Buyback काफी बड़ी तादाद में हेल्प करेगा Share को। जब भी कंपनी Buyback करती है अपने एक्स्ट्रा सरप्लस कैश को वो Share होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट करती है, एक अच्छा तरीका होता है ताकि कंपनी की ओनरशिप भी बढ़ती है और साथ ही साथ में कंपनी को हेल्प भी मिलती है स्टॉक Price इंप्रूव होने में। और देखिए साथ ही साथ में उन्होंने ढाई रुपए का Dividend भी इश्यू किया है और उस Dividend की डेट है जनवरी 28। ये ऑफिशियल न्यूज है प्रिंट मीडिया के अकॉर्डिंगली। अगर आपको दिखाएं तो देखिए, GAIL board has announced payment of interim dividend rupees 2.5 per equity और साथ ही साथ में उन्होंने Buyback अनाउंस किया है यहां पर interim dividend of rupees 1046 rupees का, जो कि एक अच्छा नजरिया समझा जाएगा इस स्टॉक के रेफरेंस में आगे आने वाले समय में। टोटल Buyback Share की जो क्वांटिटी है वो करीब करीब 6 करोड़ के आसपास की क्वांटिटी है, which represent about 1.5% of total number of shares जो उनके कंपनी के हैं। यहां पर इसका Price 150 रुपए का है, जो कि एक यहां से ऊपर की तरफ का रुख करने की बात कर रहा है। अगर आप इसका Price भाव देखेंगे तो आपको पता लगेगा कैसे हम इसको कह रहे हैं कि ऊपर जाने की बात होगी। पहले न्यूज को पूरा बताते हैं फिर करेंगे। Record date जो है 28 जनवरी है, तो इसका मतलब डीमैट में आपके अकाउंट में 28 जनवरी को ये Share होने चाहिए। अगर आप खरीदना चाहते हैं तो आपको अभी ये Share खरीदने होंगे ताकि 28 जनवरी से पहले पहले आपके पास इनकी डिलीवरी हो जाए। आज का भाव थोड़ा सा मार्केट ओवरऑल नेगेटिव था, इसलिए इसके भाव में प्रेशर डला हुआ है यहां पर, इस वजह से इसका यहां पर दिक्कत हुई आज Share में। Government own 51% of GAIL and is expected to participate in share buyback, तो ये भी एक अच्छा साइन है यहां पर। अगर हम बात करें जो Dividend की क्वांटिटी है 583 करोड़ की Dividend है और buyback tendering proportionate number of shares करेंगे यहां पर। ये जो ये पूरी इंफॉर्मेशन बीएसई और एनएसई साइट्स पर अवेलेबल है। यहां पर अगर हम बात करें आगे, यहां पर उनका प्लान है कि raising funds to restrict the deficit, वो जो उनके पास में फिजिकल डेफिसिट की बात है, इसलिए ये Buyback यहां पर अच्छा समझा जाएगा।
आगे आने वाले समय में गवर्नमेंट शायद एनटीपीसी, आपका कोल इंडिया और साथ में एनएमडीसी में भी यही करने की कोशिश करेगी। तो ये अच्छी खबर मानी जाएगी ओवरऑल कंपनी की तरफ से देखा जाए। Please consult your financial adviser before investing and trading. अब अगर हम बात करें आगे इसकी फंडामेंटल व्यू की, तो सबसे पहले कंपनी का मार्केट कैप देखें तो 62,000 करोड़ की कंपनी है। इसको एक लार्ज कैप कंपनी की तरह से ट्रीट कीजिए और चाहें तो अपने 10% का पोर्टफोलियो इस स्टॉक में रख सकते हैं। सेल्स की तरह से देखा जाए तो 13,000 करोड़ की सेल्स हुई थी सितंबर में, और यहां से प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए तो 700 करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी है, 770 करोड़। यहां पर आगे आने वाले समय में काफी अच्छी उम्मीद रहेगी लोगों को। प्रमोटर होल्डिंग 52%, अभी के हिसाब से एफआईआई की 15%, डीआईआई की 28% और पब्लिक की 4% की होल्डिंग है यहां पर। दोस्तों अगर हम बात करें हमारे चैनल का रूल बाय फाइव बाय फाइव हमेशा ध्यान रखिएगा, और साथ ही साथ में अगर Gail का टेक्निकल एनालिसिस किया जाए तो देखिए टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर सिंपल बात है, आज का इंट्राडे चार्ट तो क्योंकि मार्केट आज थोड़ा सा गिरा था, आपको ध्यान होना चाहिए मार्केट ने आज एक काफी बड़ा नीजक रिएक्शन दिखाया था, यहां से ऊपर गया 145 तक, उसके बाद थोड़ा नीचे फ्लैट, और उसके बाद में देखिए यहां पर ये मार्केट में फैट फिंगर्स की सेलिंग हुई है आज बहुत तकड़े वाली, 144 से गिरकर सीधा महज 15 मिनट के अंदर 137 हो गया था और फिर थोड़ा रिकवरी की है इसने यहां पर। अगर यही चीज आप इंट्राडे के बेसिस पर देखें तो देखिए इसमें हम लोगों ने यहां पर आपके लिए आरएसआई और सुपर ट्रेंड दोनों को एक साथ लगा के दिखाया है। आरएसआई थोड़ा सा ऊपर चला गया था, जो कि 80 के ऊपर आरएसआई थोड़ा सस्टेनेबल नहीं होता है, और इंट्राडे में क्योंकि मार्केट ने एक नीजर्क रिएक्शन दिखाया था तो वहां से नीचे गिरने की संभावना थी, जो हुआ। 129 एक अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रेजिस्टेंस है सुपर ट्रेंड के बेसिस पर इस स्टॉक में। अभी अगर हम कुछ स्टडीज ऐड करें इसमें तो देखिए दोस्तों, Bollinger band one of our favourite indicator, इसने क्लियर कट आपको बताया है कि ऊपर जाने के टाइम पे ये काफी तेजी से बाहर चला गया था, हो सकता है कुछ रिट्रेसमेंट करे, जो कि आज एक 139 के आसपास यहां पर रिट्रेस है। करंटली आप चाहें तो इसको स्टैगर्ड मैनर में करंट मार्केट प्राइस से 130 के बीच में खरीद सकते हैं, जो कि एक लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बड़ा आपकी सपोर्ट रहेगी, जिसको आप यहां से ट्रेड के लिए रेफरेंस में देख सकते हैं। अब अगर हम अगला इंडिकेटर दिखाएं तो देखिए एलिगेटर इंडिकेटर हमारा बहुत फेवरेट इंडिकेटर होता है, ये आपको बताता है कि आगे की रणनीति होनी चाहिए। तो यहां पर बहुत अच्छा बुलिश पैटर्न बन रहा है। अगर आप देखें एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर जो पहली बार इसने यहां से बाइस दिया था वो 94 के आसपास दिखाया था, और देखिए 140 तक ये पहुंच गया है यहां पर। साथ ही साथ में अगर हम इसको मैकडी के साथ ऐड कर दें तो ये सोने पे सुहागा हो जाता है। देखिए सोने पे सुहागा कैसे कह रहे हैं, मैकडी ने भी बाय सिग्नल यहाँ पे जनरेट किया था। तो देखिए मोमेंटम देखिए 131 से 140 तक मोमेंटम, जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर होते हैं वो इसको फॉलो करते हैं, आप चाहें तो इनको अपने साथ ऐड कर सकते हैं। तो जैसा हमने कंक्लूजन बताया बहुत सिंपल है, करंट मार्केट प्राइस से 130 के बीच में स्टैगर्ड मैनर में आप इसको खरीदिएगा, लॉन्ग टर्म के लिए एक बढ़िया टारगेट रहेगा इसका। हम Gail में शुरू से बुलिश व्यू रखते हैं और जैसे ही मार्केट ने करेक्शन करना बंद किया था और ये ऊपर जाना शुरू किया था, काफी Gail में बाइंग इंटरेस्ट आई थी।
हमारा टारगेट आने वाले समय में इस स्टॉक को आपको तीन साल के अंदर तीन सौ रुपए के आसपास दिखना चाहिए। थोड़ा सा अग्रेसिव टारगेट है बट ये अचीवेबल है। जिस तरह से गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने इसको मेंटेन करके रखा है, जैसे इसकी पोजीशनिंग है, जैसे इसकी सेल्स हैं, उसके हिसाब से ये बहुत बढ़िया कंपनी है और एक मल्टी बैगर पीएसयू की तरह से आप इसको ट्रीट कर सकते हैं। दोस्तों, आपके लिए सिंपल सलाह है, आप इसको बाय कीजिए, बाय राइट प्राइस पर जैसे हमने बताया, और होल्ड रखिए ताकि आपका पोर्टफोलियो ग्रो होता रहे और आपको उन्नति मिलती रहे। दोस्तों, अगर Stock Market में आपको लर्निंग करनी है तो इसके लिए हमने एक कस्टमाइज प्रोग्राम डिजाइन किया है Intraday Trading के बेसिस पर। आप चाहें तो उसको हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। ये प्रोग्राम आपको बारीकियां सिखाएगा और समझाएगा ट्रेडिंग में कैसे हम लोग हर दिन ट्रेड नहीं करते हैं, किस दिन हम लोग लॉस भी होता है तो हम लॉस बुक करते हैं और क्या हमारी पोजिशनल ट्रेड्स रहती हैं। साथ ही साथ में Stock Market के आपको लर्निंग भी मिलेगी। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो जनवरी मंथ में हमने डिस्काउंट प्राइस लगाया हुआ है एट थाउजेंड रुपीज का। ये आप यूज कर सकते हैं हमारे को मेल ड्रॉप करके। अगर क्वेरी करनी है तो क्वेरी करने में कोई हर्ज नहीं है, आप इसको चाहें तो क्वेरी कर लीजिए। और आपका जो डिजिटल प्रोफाइल बना हुआ है, जैसे जैसे आप यूट्यूब पे सर्च करते हैं, जैसे जैसे आप गूगल पे सर्च करते हैं, उसके अकॉर्डिंगली हमारे चैनल के 1800 प्लस के वीडियो में से आपके लिए ये चार वीडियो प्रस्तुत हैं। आप चाहें तो इनको देख सकते हैं। आपको समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम बहुत आभारी हैं आपके, आप हमारे चैनल पर आए हैं। अगर किसी पर्टिकुलर वीडियो पे आपको बनाना है तो हमें बताइए, will be more than happy to make that for you. और आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय Bharat। Bye guys, take care.